नमस्कार दोस्तों, तो आज इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ atresia ani. तो atresia ani में मेनली क्या रहता है, जो आप जैसा कि देख पा रहे हैं ये आ, calf है, न्यूबॉर्न calf है, छोटा सा बछड़ा है और ये एक दिन का ही है, मतलब आज कल ही पैदा हुआ था। तो इसमें मेनली atresia ani में क्या होता है कि जो anal anus opening रहता है वो क्लोज्ड रहता है, वो नॉर्मल ओपनिंग नहीं रहता है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे जो है ओपनिंग एबसेंट है, ये आपको बहुत क्लियरली दिख विजिबल है कि anal opening जो है एबसेंट है। ये जो है it is a type of congenital abnormality, मतलब जो है जन्मजात से होती है, बाय बर्थ होती है ये, ठीक है। और मेनली ये न्यूबॉर्न काव्स में आपको देखने को मिलेगी और हो सकता है कि टेल भी एबसेंट हो, पर इसमें सिर्फ anal opening ही एबसेंट है, ठीक है। उसके बाद जो साइंस होंगे, क्लिनिकल साइन जो है, इसमें <clears throat> faeces जो है पास नहीं हो पाएंगे ढंग से, ठीक है। फीमेल्स के केस में rectovaginal fistula बन सकता है, क्योंकि क्या है वो फिस्चुला से फिर वो कॉमन ओपनिंग से फीसेस पास होगी, पर मेल के केस में ये चीज़ पॉसिबल नहीं हो पाएगी। और दूसरी चीज़ है abdominal pain है, डिप्रेशन है, वीकनेस है, ये सारी चीज़ें होगी। और सिर्फ अगर anus ही इन्वॉल्व होगा तो सब क्यूटेनियस रीजन में वो बल्ज आउट करने की कोशिश करेगा। इस केस में क्या होता है, जो anal मसल्स होती हैं, जो anal स्फिंक्टर होता है वो एब्सेंट होता है। तो इसका Treatment यही है कि इंसाइज करके उसको एक ओपनिंग बनाना पड़ती है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं इसमें इंसिजन देना पड़ेगा anal रीजन में एक से दो सेंटीमीटर डायमीटर का, और जो है इसमें ओपनिंग बनानी पड़ेगी। और वो जो ओपनिंग है उसको उसकी सूचरिंग जो है उसके सबक्यूटेनियस टिश्यूज़ और मसल से करना पड़ेगी। तो ये atresia ani का केस है और इसमें Treatment में हम जो है ये सर्जिकल intervention तो है ही, सर्जिकल Treatment रिकमेंडेड है। और दूसरी चीज़ इसके पहले फ्लूइड थेरेपी हो गया, एंटीबायोटिक्स हो गए, ताकि आ, मतलब जो टॉक्सिन्स जो है बन रहे हैं, क्योंकि फीसेस पास नहीं हो पा रहा है तो टॉक्सिन्स बन रहे हैं, तो वो उससे थोड़ी जो है हेल्प मिलेगी उसको। तो ये atresia ani का केस है। और ऐसे ही एक दो केस और होते हैं atresia ani et recti et coli. तो उस केस में क्या होता है कि atresia ani में सिर्फ anal anal anus का जो रीजन है वो एबसेंट होता है, rectum प्रेजेंट होती है टोटली, तो उसमें rectum भी नहीं होती है और एट कोलाई में कोलोन भी एबसेंट होता है। तो उम्मीद कर रहा हूँ आप समझ पाए होंगे। तो thank you, thank you very much. इससे रिलेटेड डाउट आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, बता सकते हैं, सजेशन दे सकते हैं। Thank you, thank.